प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि गणित में अभी हम लोग जो है निर्देशांक ज्यामिति पढ़ाई कर रहे हैं और आपको पता होना चाहिए कि हम आज जो है प्रश्नावली 7.1 पूरा कंप्लीट करने वाले हैं, क्योंकि इसमें हम लोग 6 नंबर क्वेश्चन तक पढ़ाई कर चुके हैं। 7 नंबर क्वेश्चन से आगे पूरा कंप्लीट होगा और अगर आगे टाइम बचा तो हम लोग जो है विभाजन सूत्र भी समझेंगे। इसीलिए आप लोग शुरू से अंत तक बने रहिएगा। हो सकता है तो लास्ट में हम लोग विभाजन सूत्र का डिस्कशन भी कर लेंगे। आज शुरू करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि जितने प्यारे बच्चे अगर अभी तक LGR Study app डाउनलोड नहीं किए हैं, ये वाला ऐप, तो आप लोग ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। इसमें आपको सभी विषय के बेहतर तैयारी के लिए VVR ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, VVR सब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test बिल्कुल ही फ्री में यहाँ पर आपको जो है मिल जाएगा। तो अगर आप लोग डाउनलोड नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा जो आज का क्वेश्चन है 7 नंबर क्वेश्चन, प्रश्नावली 7.1 का क्या है ये क्वेश्चन, समझने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि x अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए, यानी कि x अक्ष पर आपको एक ऐसा बिंदु ज्ञात करना है जो 2,5 और माइनस दो कॉमा नौ से समदूरस्थ हो। समदूरस्थ का मतलब होता है समान दूरी पर हो। अगर ये x अक्ष पर कोई बिंदु है तो यहाँ से मान लीजिए a है ये और ये b है, तो यहाँ से a और यहाँ से b दोनों का दूरी समान हो, ऐसा स्थिति आपको क्या करना है, बताना है। मतलब x अक्ष पर ऐसा बिंदु खोजना है जो a और b दोनों से समान दूरी पर हो, यानी कि दोनों के बीच का दूरी क्या हो, समान हो, यानी कि समदूरस्थ हो। तो चलिए शुरू करते हैं। जब हम हल करने के लिए चलेंगे तो ध्यान से आप समझने की जो है कोशिश कीजिएगा। आप जैसा कि जानते हैं कि x अक्ष पर कोई भी बिंदु जो होता है उसका x निर्देशांक तो जो, जिस पॉइंट पर वो होगा वो होगा, यानी कि x निर्देशांक अगर जनरली बोले तो x होगा, लेकिन y निर्देशांक 0 होता है। ये आप बहुत डिटेल से पिछले क्लास में पढ़ाई कर चुके हैं। क्या पढ़ाई कर चुके हैं कि <clears throat> अगर कोई बिंदु x अक्ष पर है तो उसका y निर्देशांक क्या होगा, 0 होगा। ये आप याद रखिएगा। तो x अक्ष पर अगर कोई बिंदु होगा तो उसका निर्देशांक x कॉमा जीरो हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हल करते हैं और चीज़ों को सीखने समझने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। आपको x अक्ष पर एक ऐसा बिंदु ज्ञात करना है जो इसका नाम हम a दे देते हैं, ठीक, और इसका नाम b दे देते हैं, जो a और b से क्या है, समान दूरी पर है, यानी कि समदूरस्थ है। तो लिखेंगे माना कि माना कि x अक्ष का बिंदु P, x अक्ष का बिंदु, x अक्ष का बिंदु P, मान लेते हैं कि x अक्ष पर कोई बिंदु P है। आ, अब x अक्ष पर ये बिंदु है P, तो उसका निर्देशांक x कॉमा जीरो होगा, जनरली हम मान लेते हैं, क्योंकि हमें पता नहीं है तो हम x निर्देशांक x मान लेंगे, और y निर्देशांक तो फिक्स है कि इसका जीरो ही होगा, तो हमने मान लिया। लिखेंगे माना कि x अक्ष का बिंदु P है ना, बिंदुओं यहाँ की आ, जैसा कि आप देख सकते हैं, माना कि x अक्ष का बिंदु P बिंदुओं बिंदुओं A एवं B, A हमने नाम दे दिया इसका दो कॉमा माइनस पाँच जो था, ठीक है। तो बिंदुओं A माना कि x अक्ष पर का बिंदु, x अक्ष का बिंदु P जो है, बिंदु A एवं B, A एवं B जिसका निर्देशांक है माइनस दो कॉमा नौ एवं B का बी के समदूरस्थ है, हम लिख देंगे माना कि x अक्ष का बिंदु P जो है बिंदु A और B आ, से समदूरस्थ हैं, से समदूरस्थ हैं, समदूरस्थ हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है मान लीजिए अगर x अक्ष पर ये बिंदु है, ये बिंदु P जो है x अक्ष पर है, तो x अक्ष पर है तो इसका निर्देशांक x कॉमा जीरो होगा, x निर्देशांक तो x होगा और y निर्देशांक क्या होगा, जीरो होगा। तो अगर x अक्ष पर बिंदु P है तो आपको आ, ये आ, ऐसा बिंदु P होना चाहिए आपका कि वो A और B से समदूरस्थ हो, यानी कि इस P से A का दूरी, P से A का दूरी जो A जो है वो दो कॉमा माइनस पाँच है, और P से B का दूरी, P से B का दूरी जो कि माइनस दो कॉमा नौ है, बराबर हो। आपको x अक्ष पर बिंदु P ऐसा खोजना है कि P के आ, P से A का दूरी और P से B का दूरी, दोनों दूरी क्या हो, बराबर हो, दोनों दूरी क्या हो, बराबर हो। ऐसा इस क्वेश्चन के कहने का भाव है। तो यहाँ पर हम प्रश्न को देख पा रहे हैं तो हमें पता चल रहा है कि P से A का दूरी, जितना है उतना ही P से B का भी दूरी होगा, उतना ही P से B का भी दूरी होगा, क्योंकि P के बारे में बोला गया है कि P जो है A और B से समदूरस्थ है। P क्या है, A और B से समदूरस्थ हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, आ, तो लिखेंगे तब अगर ऐसा है तो हम क्या लिख सकते हैं कि P से A का जो दूरी है, जिसको आप जो है हाँ ए पी बोल दीजिए, यानी कि A से P का दूरी, A से P का दूरी और जो B से P का दूरी, B से P का दूरी है वो बराबर है। इस कंडीशन को देखने के बाद हमें तो ये पता चलता है कि A से P का दूरी और B से P का दूरी क्या है, बराबर है। इसका मतलब है कि P A और B से समदूरस्थ हैं। अब इस कंडीशन पर आपको P का निर्देशांक बताना है, यानी कि x अक्ष का जो बिंदु है उसका निर्देशांक बताना है। तो P का निर्देशांक निकालने में कोई बड़ी झंझट नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि एक निर्देशांक, जिसको y निर्देशांक आप कह सकते हैं, तो y निर्देशांक तो पहले से ही पता है, <clears throat> ठीक, और x निर्देशांक पता नहीं है P का। X निर्देशांक निकालने के लिए क्या करेंगे, x का मान निकालेंगे। X का मान जो होगा वही यहाँ पर x के जगह पर डाल देंगे तो वही आपका हो जाएगा P का निर्देशांक। तो यहाँ पर हमें कंडीशन जो मिल रहा है वो मिल रहा है कि PA जो है PB के बराबर है, यानी कि P, A से P का दूरी और B से P का दूरी दोनों क्या है, बराबर है। अब बराबर है तो भाई साहब हम क्या करने वाले हैं, दूरी सूत्र के अनुसार भी इसको बराबर करने वाले हैं। किसके अनुसार, तो दूरी सूत्र के अनुसार भी हम इसको क्या करने वाले हैं, बराबर करने वाले हैं। देखिए P से एक, ए से P का जो दूरी है वो किसी दो बिंदु के बीच का दूरी है, तो दूरी है तो हम ए से P का दूरी निकालने की जब कोशिश करेंगे तो हमें दूरी सूत्र लिखना होगा। क्या लिखना होगा, दूरी सूत्र लिखना होगा। दूरी सूत्र क्या होगा, x two minus x one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का whole square, y two minus y one का क्या होगा, होल स्क्वायर। ये हो गया ए से पी के बीच के दूरी का बात। फिर बी से पी का दूरी अगर हम निकालने के लिए जाएंगे तो इसके लिए भी हमें दूरी सूत्र क्या करना होगा, लिखना होगा। तो बी से पी के दूरी के लिए हम क्या करते हैं, तो x two minus x one का होल स्क्वायर और प्लस में y two minus y one, y two minus y one का जो होल स्क्वायर है, इसको लिखने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। अब आप एक चीज़ समझिए कि बराबर के बाएं भी रूट है, बराबर के दाहिने भी रूट है, बराबर के बाएं भी रूट है, बराबर के दाहिने भी रूट है, तो आप दोनों तरफ अगर वर्ग कर दीजिएगा तो रूट कट जाएगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, मैंने कई बार आपको बताया भी है कि जो चीज़ दोनों तरफ हो वो ऑटोमेटिक कट जाएगा। तो ये जो रूट है और ये भी रूट है, मान लीजिए कि रूट रूट क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब बाएं तरफ आप जो है x two minus x one का मान रखेंगे, दाहिने तरफ भी उसी तरह से मान रखेंगे। बाएं तरफ जब मान रखिएगा बराबर के बाएं तरफ, तो आप ए को पहला बिंदु और पी को दूसरा बिंदु मानिएगा। ए अगर पहला बिंदु है तो एक्स वन है दो, वाई वन है माइनस पाँच, एक्स टू है एक्स, वाई टू है जीरो। तो यहाँ पर आपको x two minus x one करना है। तो अब तो रूट कट चुका है, एक्स टू का मान है एक्स माइनस एक्स वन का मान है दो, तो एक्स माइनस दो का प्यारे बच्चों होगा यहाँ पर स्क्वायर, बीच में प्लस था तो हम ले लेंगे plus and y two minus y one. तो वाई टू का वैल्यू आप ऊपर देख लीजिए जीरो है, जीरो माइनस क्या करना है, तो जीरो माइनस यहाँ पर आपको करना होगा y one, y one minus पाँच है तो माइनस माइनस ये प्लस पाँच हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। दाहिने आप देखिएगा तो पता चलेगा x two minus x one, y two minus y one, लेकिन यहाँ पर बराबर के दाहिने जब मान रखने के लिए जाइएगा तो बी को पहला बिंदु और पी को दूसरा बिंदु मानिएगा। तो बी अगर पहला बिंदु है तो एक्स वन का मान है माइनस दो, वाई वन का मान है नौ, एक्स टू का मान है आपका एक्स और वाई टू का मान जीरो है। इसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर काम करेंगे तो एक्स टू का मान यहाँ पर आपका एक्स हो जाएगा, ठीक है, माइनस एक्स वन का मान जो है माइनस दो है, तो ये माइनस दो प्यारे बच्चों और ये माइनस हो जाएगा प्लस दो, इसका होगा अब स्क्वायर, प्लस है तो प्लस, फिर आप देखिए y two minus y one, तो वाई टू का मान जीरो है, माइनस वाई वन का मान नौ है, तो ये हम लिख लेंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे। अब आप क्या कीजिए तो एक बार इसको सॉल्व कर लीजिए यहाँ पर ही, x माइनस दो का होल स्क्वायर यानी कि a माइनस बी के होल स्क्वायर पर हम इसे तोड़ सकते हैं। तो ए स्क्वायर यानी कि x का square minus two a b, तो दो दूना चार एक्स हो जाएगा, दो दूना चार एक्स और प्लस बी स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर, फिर प्लस है तो प्लस ले लीजिए और जीरो पाँच पाँच होगा, पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस होगा, पाँच का स्क्वायर कितना होगा पच्चीस होगा। दाहिने में देखिए x प्लस दो का होल स्क्वायर, तो a प्लस बी का होल स्क्वायर कर सकते हैं। A प्लस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा भाई साहब, a square plus two a b plus two a b, तो दो दूना चार एक्स होगा, कितना होगा चार एक्स और प्लस बी स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर। तो एक काम करो, एक काम करो प्यारे बच्चों, हम्म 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 रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, एक मिनट इधर। तो देखिए यहाँ पर आप जो देख पा रहे हैं यहाँ पर वो बी स्क्वायर करना होगा तो दो का स्क्वायर यहाँ पर कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस है तो प्लस रखेंगे, और जीरो माइनस नौ तो माइनस नौ होगा, और माइनस नौ का जो स्क्वायर है वो इक्यासी होगा। माइनस नौ का स्क्वायर कितना होगा, इक्यासी होगा। हम अगले स्टेप को सॉल्व करने के लिए अगले पेज में ही चले जाते हैं। आपके पास था एक्स स्क्वायर और माइनस में था चार एक्स, माइनस में क्या था, चार एक्स था, देख भी सकते हैं आप यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स और दो का स्क्वायर जब कीजिएगा प्यारे बच्चों तो चार होगा और प्लस पच्चीस है तो पच्चीस हम लिख लेंगे। तो यहाँ पर चार और प्लस पच्चीस सेम टू सेम लिख लीजिए। दाहिने में भी एक्स स्क्वायर था और प्लस चार एक्स था, प्लस चार एक्स और प्लस चार था, प्लस चार भी था और प्लस में इक्यासी था, देख लीजिए। एक्स स्क्वायर चार एक्स प्लस चार प्लस इक्यासी है कि नहीं, एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस दो का स्क्वायर क्या होगा, चार होगा, और ये इक्यासी का स्क्वायर तो इक्यासी ही होगा। अब हम आगे आते हैं तो हमें x का मान निकालने के लिए बहुत सिंपल फंडा पता चल जाता है। देखिएगा क्या सिंपल फंडा है। एक्स स्क्वायर से ये एक्स स्क्वायर कट जाएगा, क्योंकि मैं अभी जस्ट बता रहा था कि बराबर के दोनों तरफ अगर सेम चीज़ हो तो ऐसा होगा। फिर आप कहेंगे कि सर चार एक्स से चार एक्स को काट दीजिए, नहीं काट सकते क्योंकि एक प्लस में है एक माइनस में है, लेकिन ये प्लस चार से प्लस चार कट सकता है। अब क्या होगा तो देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे किस चीज़ का, यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा क्या है, ज़रा समझिए। ये माइनस चार एक्स जो दिख रहा है वो ले लीजिए, एंड ये प्लस चार एक्स बाएं लाइएगा तो माइनस चार एक्स हो जाएगा। दाहिने में देखिए आपके पास केवल इक्यासी बच रहा है, इक्यासी बच रहा है तो आप इक्यासी तो लिखिए ही लिखिए, ये पच्चीस जो है दाहिने जाएगा माइनस पच्चीस होगा। इसके अकॉर्डिंग अगर सॉल्व कीजिएगा तो माइनस चार एक्स माइनस चार एक्स ये हो जाएगा माइनस आठ एक्स। कितना होगा प्यारे बच्चों, तो ये माइनस आठ एक्स होगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। माइनस आठ एक्स दाहिने में इक्यासी में से पच्चीस घटाइए, ग्यारह में से पाँच जाएगा तो छः होगा, ग्यारह में से पाँच घटाइएगा तो छः होगा, सात में से दो घटाइएगा, सात में से दो घटाइएगा तो पाँच होगा, यानी कि छप्पन। सीधा समझ सकते हैं आप लोग। अब क्या करूं तो समझिएगा यहाँ पर कि क्या करने की ज़रूरत है। आप देखिए माइनस माइनस बिल्कुल ठीक ही किए हैं।
माइनस का स्क्वायर वो भी ठीक है। देखिए काम क्या होगा, आप देख सकते हैं कि आठ से छप्पन कट जाएगा, आठ से छप्पन को भाग दीजिएगा तो सात मिलेगा, चूँकि माइनस सात होना चाहिए यहाँ पर, कितना होना चाहिए, माइनस सात होना चाहिए। आ, तो यहाँ पर अगर सीधा सीधा देखा जाए कि x का मान कितना मिला तो हम x बराबर माइनस सात बोलेंगे। क्यों माइनस सात बोलेंगे, क्योंकि ये माइनस दाहिने जाके लग जाएगा उस साइड। तो x का मान माइनस सात आ गया, x का मान माइनस सात आ गया। अब इसीलिए p का निर्देशांक हम लिख सकते हैं, तो लिखेंगे इसीलिए p का निर्देशांक, p का निर्देशांक बराबर, तो बताइए p का निर्देशांक कितना होगा। सर p का निर्देशांक x कॉमा जीरो था, तो आप क्या कीजिए, x का मान रख दीजिए माइनस सात और जीरो तो जीरो ही रहेगा। ये आपका फाइनल क्या होगा, आंसर हो जाएगा। फाइनल क्या होगा प्यारे बच्चों, आंसर हो जाएगा। इसमें कभी भी कोई प्रॉब्लम वाली चीज़ें नहीं है, ठीक है। अब इस तरह से आप समदुरस्त वाले चीज़ को निकाल सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम नम-, आ, हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ का। क्वेश्चन नंबर आठ क्या बोल रहा है कि y का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु P और Q के बीच की दूरी दस मात्रक हो। बस सिंपल, बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। जब हम हल करने के लिए जाएंगे तो लिखिएगा दिया गया है, क्या लिखिएगा, दिया गया है। क्या दिया गया है क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में आपको P और Q के बीच का दूरी दिया है दस, यानी कि आपको PQ बराबर दस दिया गया है। PQ बराबर, अच्छा एक मिनट, ठीक ही है, और दो बिंदु हैं, अच्छा दिया गया है, एक मिनट रुक जाइए। पहले तो आपको P और Q बिंदु दिया गया है, तो लिखेंगे दिया गया है P कितना, तो दो कॉमा माइनस तीन और और Q भी दिया गया दूसरा बिंदु, तो Q कितना दिया गया है, तो दस कॉमा वाई दिया गया है, दस कॉमा वाई दिया गया है। तथा एक चीज़ और बोला है इसमें, पी क्यू बराबर, पी क्यू बराबर बोला है दस, पी क्यू बराबर दस बोला है। इसने P का निर्देशांक दिया, Q का निर्देशांक दिया और बोल दिया कि P और Q के बीच की दूरी दस मात्रक है, यानी कि पी क्यू के बीच का दूरी दस है, यानी कि पी क्यू बराबर दस है। अब इसी के हेल्प से आप क्या कर पाएंगे, तो x का नहीं y का मान निकाल पाएंगे। ये जो y दिखाई दे रहा है Q निर्देशांक में, उसका मान आप निकाल पाएंगे। चलिए निकालते हैं। ये पी क्यू है, पी से क्यू के बीच का दूरी, तो हमें दूरी सूत्र लिखना, हाँ, लिखना चाहिए। X two minus X one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का होल स्क्वायर। दाहिने में प्यारे बच्चों आपके पास है दस। अब आप मान बैठाइए। एक्स टू के बारे में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर एक बार समझने की कोशिश कीजिएगा कि P होगा पहला बिंदु, Q होगा दूसरा बिंदु। तो x one y one, x two y two. तो एक्स टू का मान है प्यारे बच्चों आपके पास दस और एक्स वन का मान है दो, तो दस माइनस दो का स्क्वायर होगा, plus y two minus y one, तो वाई टू का मान है वाई और वाई वन का मान है माइनस तीन, तो माइनस तीन और ये माइनस प्लस तीन हो जाएगा। इसका करना होगा स्क्वायर, दाहिने में है दस। मैं क्या करता हूँ कि इस रूट को हटा देता हूँ बाएं से, बाएं से रूट हटाइएगा दाहिने में लग जाएगा स्क्वायर। तो ज़रा समझिएगा कि क्या हो रहा है। सिंपल सी बात है, आप क्या कीजिए, दस में से दो घटाइएगा तो आठ का स्क्वायर होगा। दस में से दो घटाइएगा तो कितना होगा सर, ये आठ का स्क्वायर हो जाएगा। बीच में प्लस है तो प्लस ले लेंगे और y प्लस तीन का होल स्क्वायर यानी कि a प्लस बी के होल स्क्वायर पर आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो हमने कर दिया a square plus two a b, दो तिया छः वाई हो जाएगा, छः वाई होगा ना कि एक्स होगा, तो दो तिया छः वाई, तो टू ए बी या प्लस बी स्क्वायर, बी में मतलब तीन का स्क्वायर होगा, तीन का स्क्वायर होगा। दाहिने में दस था, बाएं से मैंने रूट हटा दिया, दाहिने में स्क्वायर लग जाएगा। स्क्वायर लगेगा, फिर क्या करेंगे, आठ का स्क्वायर होगा चौंसठ, प्लस है तो प्लस, वाई स्क्वायर को वाई स्क्वायर रखिए, प्लस है तो फिर प्लस रहने दीजिए। छः वाई जो आपको दिख रहा है इसको आप छः वाई लिख लीजिए, प्लस में तीन का स्क्वायर है तो तीन का स्क्वायर नौ होगा, एंड दाहिने में देख रहे हैं कि दस का स्क्वायर है तो दस का स्क्वायर तो होगा सर जी एक सौ, दस का स्क्वायर कितना होगा, एक सौ होगा। इधर आप समझने का कोशिश कीजिएगा क्या है, देखने का कोशिश कीजिएगा। सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पर एक द्विघात समीकरण मिलेगा जिसको सॉल्व करना पड़ेगा, तो सॉल्व करना पड़ेगा। देखिए क्या होगा, ये वाई स्क्वायर आपको दिख रहा है, इसको आप वाई स्क्वायर लिख लीजिए पहले, फिर छः वाई दिख रहा है तो आप छः वाई भी पहले लिख लीजिए, फिर चौंसठ और नौ कितना होगा बताइए, तो नौ चार तेरह, तो बोलेंगे सर तिहत्तर होगा। कितना होगा, हम्म, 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 तिहत्तर होगा।
चौंसठ नौ कितना होगा, नौ चार तेरह तो तिहत्तर, बिल्कुल ठीक। तो यहाँ पर प्लस तिहत्तर क्या कर लीजिए, लिख लीजिए। दाहिने में एक सौ जो है बाएं आएगा तो माइनस एक सौ हो जाएगा, दाहिने में बचा कुछ नहीं यानी कि जीरो बचा। तो अब आप देख सकते हैं कि आपके पास है वाई स्क्वायर प्लस छः वाई आर माइनस सत्ताईस, क्योंकि तिहत्तर और माइनस एक सौ हो जाएगा माइनस सत्ताईस बराबर में जीरो है। अब आपको y का मान निकालना था, इस वाले द्विघात समीकरण को सॉल्व कीजिएगा, y का मान निकल जाएगा। चलिए हम द्विघात समीकरण को सॉल्व करने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। क्या होगा समझिएगा। द्विघात समीकरण को सॉल्व कीजिएगा। ये जो y स्क्वायर है इसको सेम टू सेम लिख दीजिए, और सत्ताईस, तो सत्ताईस का एक आ, दो ऐसा गुणनखंड निकालना है जिसको घटा करके नौ पूरे, तो नौ तिया सत्ताईस, सॉरी छः पूरना है, तो नौ तिया क्या होगा <clears throat> सत्ताईस। तो मैं करूँगा क्या, देखिए ये जो आपको छः वाई दिख रहा है इसको मैं लिख देता हूँ नौ वाई, और फिर माइनस कर देंगे इसमें से तीन वाई, माइनस कर देंगे तीन वाई, तो नौ वाई में से तीन वाई घटा दीजिएगा तो फिर छः वाई ही बच जाएगा, माइनस में सत्ताईस है तो सत्ताईस लिखेंगे, जीरो लिखेंगे उधर। ये तो द्विघात समीकरण है ना, ये आप लोग कई बार बनाना सीख चुके हैं। इस दोनों में कॉमन लीजिए तो आप y कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पर y प्लस नौ बचेगा, फिर आप माइनस तीन कॉमन यहाँ पर ले लीजिए, तो माइनस तीन कॉमन लीजिएगा तो क्या होगा, <clears throat> यहाँ पर y बचेगा और माइनस माइनस प्लस तीन से सत्ताईस में भाग दीजिएगा तो नौ होगा, बराबर में बचेगा जीरो। आप बढ़ जाइए आगे पूरा सिस्टमेटिक सीखने के लिए। दोनों कोष्ठ में y प्लस नौ है तो आप उसमें से कोई एक कोष्ठ y प्लस नौ ले लीजिए। बाहर में y माइनस तीन आपको दिख रहा होगा, बाहर में y माइनस तीन आपको क्या हो रहा होगा, दिख रहा होगा, तो उसको एक कोष्ठ में बंद करेंगे y माइनस तीन को, और फिर अब वन बाय वन करके जीरो के बराबर कर देंगे इसको। तो लिखेंगे अब हम करने जा रहे हैं y प्लस नौ बराबर जीरो, और दूसरी ओर करने जा रहे हैं y माइनस तीन बराबर जीरो। तो इधर मेरे को y बराबर माइनस नौ मिलेगा एंड इधर जो है y बराबर प्लस तीन मिलेगा। तो लिख दीजिएगा, अतः y का दो वैल्यू मिल गया मुझे, y का दो वैल्यू मिला, एक तो मिला माइनस नौ और एक मिला तीन। यही फाइनल क्या होगा, आंसर होगा, जो कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही आंसर है। ठीक है, आठ के बाद हम लोग भरेंगे आपके नौ नंबर क्वेश्चन को देखने के लिए। आप लोग इस तरह से बनाइएगा, कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आप लोग एकदम सिस्टमेटिक यही सिस्टम सीख के जाइए। ठीक है, हम बढ़ते हैं आपके अगले नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन है कि यदि Q बिंदुओं P और R से समदूरस्थ हैं तो x के मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर x दिख रहा है, इसका मान ज्ञात करना है। इसके बाद क्यू आर और पी आर भी ज्ञात कीजिए। चलो भाई देख लेते हैं। हल करने के लिए चलेंगे तो सबसे पहले जो क्वेश्चन में बातें बोली गई है उस पर बात करेंगे। बोला गया कि Q जो है P और R से समदूरस्थ है। अगर ये बिंदु Q है, ठीक है, ये बिंदु Q है जिसका निर्देशांक है zero comma one, zero comma one, तो बोला गया कि P और R इससे समदूरस्थ है, यानी कि इससे समान दूरी पर है। मान लीजिए यहाँ पर बिंदु P है जिसका निर्देशांक पाँच कॉमा माइनस तीन है और यहाँ से कुछ दूरी पर एक बिंदु अगर R है, क्या है, R है, जिसका निर्देशांक x माइनस छः है, तो इसमें कहने का मतलब क्वेश्चन में ये है कि Q से P की दूरी और Q से R की दूरी दोनों बराबर हैं। अगर यहाँ से यहाँ पाँच सी एम होगा तो Q से R भी पाँच सी एम होगा, क्योंकि पहले ही बोल दिया है कि Q जो है वो P और R से समदूरस्थ है, यानी कि Q का P से दूरी और Q का ही R से दूरी एक जैसा ही है। तो इस कंडीशन में आपको x का मान निकालना है। किसका मान निकालना है? X का मान निकालना है। ये काम है बहुत ही आसान। तो चलिए देखते हैं कैसे इस काम को समझ पाएंगे हम। इस वाले कंडीशन को देखिएगा तो इस कंडीशन को देख करके मुझे लगता है और आपको भी लगना चाहिए कि यहाँ पर बिंदु Q P और R से समदूरस्थ है, इसीलिए आपका Q से जो P का दूरी है और Q से जो R का दूरी है वो बराबर होगा। लिखेंगे चूंकि चूंकि बिंदु Q बिंदु P और R से समदूरस्थ है, लिखेंगे चूंकि बिंदु Q बिंदु Q बिंदुओं बिंदुओं P और R से समदूरस्थ हैं, P और R से समदूरस्थ हैं, R से समदूरस्थ हैं। P और R से क्या है? समदूरस्थ हैं। इसीलिए इसका मतलब है कि Q से P का दूरी, Q से P का दूरी बराबर होगा Q से आर का दूरी, Q से आर का दूरी। कुछ समझ में आ रहा है? क्योंकि वो ऐसा बोला गया क्वेश्चन में, तो इसी के आधार पर हम बोल सकते हैं कि ये दोनों क्या होगा, बराबर होगा। समदूरस्थ का मतलब ही होता है समान दूरी। अब इसी वाले फंडा को पकड़ के हम आगे बढ़ सकते हैं। क्यू पी है दूरी दो बिंदु के बीच का, तो यहाँ पर हमें दूरी सूत्र लिख लेना है कि x two minus x one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर। दाहिने में देखिए क्यू आर है, तो क्यू आर है तो क्या होगा, यहाँ भी x two minus x one का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर लिखना ही होगा। X two minus x one का क्या करेंगे, होल स्क्वायर करेंगे, और y two minus y one का होल स्क्वायर करेंगे। ठीक है, अब मान बैठाइए। मान बैठाने के लिए जब आइएगा तो पिछले वाले क्वेश्चन में आपने देखा था कि वो मतलब रूट कैंसिल हो जाएगा। रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। उसी तरीका से हम इस क्वेश्चन में भी क्या करने वाले हैं, रूट को कैंसिल करने वाले हैं। रूट को क्या करने वाले हैं, कैंसिल करने वाले हैं। क्योंकि दोनों साइड रूट है तो रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा। रूट से रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब रूट से रूट कैंसिल होगा तो यहाँ पर x two minus x one का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर आप केवल लिखेंगे। बाएं साइड क्यू है पहला बिंदु, पी है दूसरा बिंदु, इसीलिए क्यू का जो निर्देशांक है एक्स वन वाई वन होगा और पी का एक्स टू वाई टू होगा। तो यहाँ पर एक्स टू का वैल्यू तो मुझे मिल रहा है पाँच, माइनस एक्स वन का वैल्यू देख सकते हैं जीरो है, ये इसका स्क्वायर हो गया, बीच में प्लस है तो प्लस, एंड फिर आगे देखिए दाहिने साइड कि क्या होने वाला है, तो आपको पता चलेगा। क्या पता चलेगा कि y two minus y one, तो वाई टू है माइनस तीन, वाई टू कितना है तो माइनस तीन है, तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस तीन आ माइनस वाई वन, तो वाई वन देखिएगा तो वन है, तो यहाँ पर वन लिख के इसका करेंगे स्क्वायर। दाहिने साइड भी वही काम करना है, x two minus x one, y two minus y one, लेकिन यहाँ पर पहला बिंदु क्यू होगा, दूसरा बिंदु आर होगा, तो एक्स वन वाई वन होगा क्यू का निर्देशांक और एक्स टू वाई टू होगा आर का निर्देशांक।
तो क्या करेंगे, आप x two minus x one कीजिए। तो एक्स टू का मान बताइए कितना है, एक्स टू का मान प्यारे बच्चों एक्स है, तो एक्स माइनस एक्स वन जो कि जीरो है, एक्स माइनस एक्स वन क्या है, एक्स वन है जीरो, तो यहाँ पर जीरो का होगा भाई सब स्क्वायर, प्लस है तो प्लस वाई टू का वैल्यू है छः माइनस वाई वन का वैल्यू है वन, इसका कर लेना होगा स्क्वायर। अब हम अगला स्टेप लेते हैं, पाँच में से जीरो घटाइएगा पाँच, पाँच का यहाँ पर करना होगा भाई साहब स्क्वायर, तो पाँच का स्क्वायर <clears throat> लिख देते हैं, या फिर आप कर ही लो ना, क्या दिक्कत है। पाँच माइनस जीरो तो पाँच होगा, तो यहाँ पर देखो भाई साहब पाँच का स्क्वायर होगा, फिर प्लस है तो प्लस लिख लीजिए, माइनस तीन और माइनस एक कितना होगा, तो ये हो जाएगा माइनस चार, मतलब माइनस चार का स्क्वायर करना होगा। दाहिने में देखिए एक्स माइनस जीरो तो एक्स का स्क्वायर होगा, प्लस में क्या है पाँच ही होगा, छः में से एक घटाइएगा तो पाँच मिलेगा यहाँ पर आपको, और पाँच का करना होगा स्क्वायर, पाँच का क्या करना होगा, स्क्वायर करना होगा। यहाँ से बहुत ही अच्छा वाला चीज़ मिलेगा आपको, क्या मिलेगा देखिएगा यहाँ पर ध्यान से। आप बोल सकते हैं कि पाँच का स्क्वायर पाँच के स्क्वायर से कट जाएगा। क्यों? पाँच का स्क्वायर पाँच के स्क्वायर से इसीलिए कटेगा क्योंकि दोनों तरफ ही वो एक जैसा चीज़ है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देते हैं, आप लोग नीचे नीचे ही लिखिएगा। क्या करना है देखिए, बाएं साइड में दिख रहा होगा माइनस चार का स्क्वायर, किसका स्क्वायर, तो माइनस चार का स्क्वायर दिख रहा होगा। एक काम करिए कि आ, बिल्कुल ठीक ही है, अतः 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 हम्म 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 देखिए ये माइनस चार का स्क्वायर दिख रहा है, माइनस चार का स्क्वायर होगा सोलह। दाहिने में देखिए एक्स एक्स स्क्वायर दिख रहा है तो वो तो एक्स एक्स स्क्वायर ही होगा। हम क्या करते हैं, एक्स एक्स स्क्वायर को बाएं ले आते हैं। एक्स एक्स स्क्वायर को बाएं लेंगे तो एक्स एक्स स्क्वायर दाहिने में सोलह चला जाएगा। चिन्ह नहीं बदला क्योंकि सब कुछ इंटर जो है चेंज हो गया है। एक्स के ऊपर से स्क्वायर हटाएंगे, दाहिने लग जाएगा रूट, दाहिने लग जाएगा रूट, और आप सभी जानते हैं कि रूट सोलह का मान होता है चार। रूट सोलह का मान कितना होता है चार, यानी कि एक्स का मान आपको मिल गया। एक्स का मान आपको क्या हो गया, मिल गया। और एक्स का मान मिल गया तो आप यहाँ पर एक्स का मान डाल भी सकते हैं, जैसा कि हम यहाँ पर डाल दे रहे हैं। ये अब चार कॉमा छः कहलाएगा। चार कॉमा क्या कहलाएगा, छः कहलाएगा, क्योंकि x का मान मिल चुका है। तो ये काम तो आपने कर लिया, एक आंसर इसका ये हो जाएगा। लेकिन आपको बोला गया था क्यू आर और पी आर भी ज्ञात करने के लिए, तो लिखेंगे अब अगले पेज में, अब लिखेंगे अब क्यू आर बराबर, क्योंकि मुझे क्या निकालना था, क्यू आर निकालने के लिए बोला गया, तो क्यू आर निकालने के लिए जाएंगे तो हम दूरी सूत्र पहले लिखेंगे, एक्स टू माइनस हम लिखेंगे एक्स वन का होल स्क्वायर, ठीक है, R plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ठीक। मान रख दीजिए जल्दी से जल्दी, तो मान रखने आना होगा। क्यू पहला बिंदु, आर दूसरा बिंदु, ये ध्यान में रखना आपको। तो क्यू पहला बिंदु है तो एक्स वन वाई वन होगा और आर दूसरा है तो एक्स टू वाई टू ही होगा। तो एक्स टू का मान छः और एक्स वन का मान जीरो, तो एक मिनट, छः नहीं चार, चार माइनस जीरो और छः माइनस एक आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे चार माइनस जीरो और वाई टू का मान छः था तो छः माइनस एक था वहाँ पर वाई वन का मान, तो छः माइनस एक का हो जाएगा होल स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व कीजिएगा तो चार माइनस जीरो चार होगा, तो ये आपको चार का स्क्वायर लिखना है प्लस पाँच का स्क्वायर लिखना है, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे उधर। इधर क्या होगा, चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह, पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, सोलह पाँच कितना होता है आप लोग बता दीजिए। तो बोलेंगे सर सोलह पाँच हो जाएगा छः पाँच ग्यारह और इकतालीस, कितना होगा इकतालीस, यानी कि रूट इकतालीस मिला आपको। रूट इकतालीस इकाई बोल दीजिए या रूट इकतालीस मात्रक भी बोल सकते हैं। तो रूट इकतालीस इकाई मिल गया, मिल गया आपको क्यू आर और पी आर। अब निकालिए दूसरा, क्योंकि बोला गया था पी आर भी निकालने के लिए, तो लिखेंगे तथा पी आर बराबर, तथा पी आर बराबर, ठीक है, तथा हम पी आर का वैल्यू क्या करने जा रहे हैं, निकालने जा रहे हैं। तो पी आर भी दूरी है तो हमें दूरी सूत्र लिख लेना होगा पूरे सिद्धत के साथ। X two minus X one का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पर Y two minus Y one का क्या करना है, होल स्क्वायर करना है। फिर क्या करेंगे, मान बैठाएंगे, तो मान बैठाइए, पी होगा पहला पॉइंट, आर होगा दूसरा पॉइंट, क्योंकि पी आर बोला है। अच्छा एक मिनट, हाँ पी आर ही बोला है, तो पी को पहला पॉइंट, आर को दूसरा पॉइंट मानना है। तो ये X one Y one X two Y two, तो एक्स टू का मान जीरो, एक्स वन का मान पाँच, तो हम यहाँ पर करेंगे जीरो माइनस पाँच, क्या करेंगे, हम्म एक मिनट, एक मिनट।
क्यू का जो मान है बिल्कुल ठीक ही है, पी आर निकालना है, ओहो ओहो पी आर निकालना है हमें, क्यू नहीं निकालना भाई साहब। पहला तो आपका क्यू आर था, तो क्यू आर तो ठीक हमने निकाला है, लेकिन अब निकालना है पी आर, मतलब पी पहला बिंदु और आर दूसरा बिंदु होगा। तो एक्स वन का मान होगा पाँच, वाई वन का मान होगा माइनस तीन, एक्स टू का मान होगा एक्स, वाई टू का मान होगा छः, वाई टू का मान कितना होगा छः। कुछ ऐसा चीज़ है यहाँ पर। तो चलिए हम देखते हैं आगे, आगे बढ़ने का क्या करते हैं, कोशिश करते हैं समझने की, आप भी कोशिश कीजिएगा। क्या होगा, पी आर निकालेगा तो यहाँ पर, यहाँ पर चार माइनस पाँच करना होगा। क्या करना होगा सर, तो चार माइनस पाँच करना होगा। तो लिख दीजिए चार माइनस पाँच का होल स्क्वायर, और प्लस है तो plus y two minus y one कीजिए, तो यहाँ पर छः माइनस तीन होगा, जो कि माइनस है तो प्लस तीन हो जाएगा। तो वाई टू का मान है छः, फार्मूला का माइनस, और वाई वन का मान है माइनस तीन, तो माइनस तीन और ये माइनस हो जाएगा प्लस तीन, एंड इसका हो जाएगा अब स्क्वायर। आगे बढ़ जाइए, आगे बढ़ने के क्रम में आपको क्या करना है वो देखिएगा। आप इसको सॉल्व करेंगे, पाँच घटाएंगे चार में से तो ये माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर होगा, बीच में प्लस है तो प्लस होगा, नौ हो जाएगा क्योंकि छः तीन नौ होते हैं। अब आप आ जाइए यहाँ पर और लिख दीजिए जो आपको पता चला है अभी तक। तो रूट के अंदर जो है आप देख सकते हैं कि माइनस एक का स्क्वायर एक होगा और प्लस नौ का स्क्वायर इक्यासी होगा, नौ का स्क्वायर इक्यासी होगा, तो आपको इसका वैल्यू मिल गया बिरासी। कितना मिला, बिरासी। रूट बिरासी इकाई आप आंसर लिख सकते हैं। एक चीज़ तो ये आंसर है, दूसरा रूट इकतालीस है, तीसरा उधर आपका पाँच था जो भी था, <clears throat> y का वैल्यू, x का वैल्यू चार था सॉरी। तो ये आप इस तरह से इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, बनाएंगे। हम बढ़ते हैं आगे एंड आगे चीज़ों को समझने सीखने की कोशिश कीजिएगा। दस नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। दस नंबर क्वेश्चन में क्या बोला गया है जरा उसको समझिएगा, ठीक है। क्या है, बोला गया है कि x और y में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु x कॉमा वाई इतना और इतना से समदूरस्थ हैं। तो देखिए, सॉरी, जब हम हल करने के लिए जाएंगे तो क्या होगा उसका आप ध्यान रखिएगा। सिंपल है, फार्मूला फंडा सेम है। यहाँ पर ये जो x बिंदु है, ठीक, आ, बिल्कुल लिख इसका नाम वगैरह दे देते हैं, एक्स कॉमा वाई का लिख लेते हैं। माना माना कि जो एक्स कॉमा वाई है उसका नाम पी है, उसका नाम क्या दे दिया मैंने, पी एक्स कॉमा वाई। बिंदुओं, माना पी बिंदुओं बिंदुओं ये तीन कॉमा छः का जो है हम नाम ए बी दे देते हैं, इसका नाम दे देते हैं ए तीन कॉमा छः, बिंदु ए और और बी, बी हमने नाम दिया इसका माइनस तीन कॉमा चार का, माइनस तीन कॉमा चार का। तो क्या लिखा, माना कि पी बिंदुओं ए और बी से समदूरस्थ हैं, ए और बी से समदूरस्थ हैं, हम समदूरस्थ यहाँ लिख देते हैं, समदूरस्थ हैं, समदूरस्थ हैं, ऐसा क्या कर देते हैं, लिख देते हैं। अब चूंकि पी ए और बी से समदूरस्थ हैं, इसका क्या मतलब, इसका मतलब ये है कि पी से ए का दूरी और पी से बी का दूरी बराबर रहा होगा। पी से ए का दूरी और पी से बी का दूरी क्या रहा होगा, बराबर होगा। तो लिखेंगे इसीलिए हाँ पी से ए बिल्कुल ठीक है, X two minus X one, इसलिए हम बोल सकते हैं कि ए से पी का दूरी और बी से पी का दूरी बराबर होगा। समदूरस्थ है तो बराबर होगा ही, पी जो है ए और बी से समदूरस्थ है तो इसका मतलब है ए से पी का दूरी और ए से बी से पी का दूरी दोनों क्या है, बराबर है। अब हम इस आ, से क्या करेंगे, सॉल्व करके और एक्स वाई में संबंध ज्ञात करने का कोशिश करेंगे। देखिएगा बहुत अच्छा संबंध होगा। ए पी क्या है, दूरी है, तो दूरी सूत्र लिख लेते हैं, इसमें दूरी सूत्र लिख लेते हैं, दूरी सूत्र लिखिए X two minus X one का होल स्क्वायर और plus Y two minus Y one का whole square, Y two minus Y one का क्या होगा, होल स्क्वायर होगा। फिर बीच में बराबर का चिन्ह दे दीजिए एंड आप क्या कीजिए, दाहिने साइड भी दो दूरी सूत्र लिख लीजिए। तो दूरी सूत्र क्या होगा, X two minus X one का होल स्क्वायर और plus Y two minus Y one का whole square, Y two minus Y one का क्या होगा, होल स्क्वायर होगा। अब वही वाली बात आप सभी जानते हैं, देखिए कई तर्क लगाते हैं कि दोनों तरफ वर्ग करिएगा तब रूट कटेगा, भाई काहे का वर्ग करने का, मैंने आपको कंसेप्ट बताया है कि अगर बराबर के दोनों साइड जो सेम चीज़ है वो ऑटोमेटिक कट जाएगा, तो रूट दो, सॉरी इस रूट से ये रूट तो ऐसे ही कैंसिल हो जाएगा। अब जो भी चीज़ बचा उसमें मान बैठाइए और आगे बढ़ते जाइए, और कुछ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इधर x two y two एक्स वन वाई वन का मान बैठाएंगे, लेकिन P को पहला बिंदु मानिए, सॉरी A को पहला बिंदु मानिए और P को दूसरा बिंदु मानिए। A का पहला बिंदु है तो एक्स वन वाई वन हो जाएगा ये, और ये होगा एक्स टू वाई टू। तो यहाँ पर सीधा सीधा बोल सकते हैं कि एक्स टू का मान है एक्स और एक्स वन का मान है तीन, तो एक्स माइनस तीन का होगा होल स्क्वायर, बीच में प्लस है y two minus y one, तो वाई टू का मान है वाई और माइनस वाई वन जो कि है छः, तो वाई माइनस छः का ये होल स्क्वायर हो जाएगा। दाहिने साइड देखिएगा तो आपको b को मानना है पहला बिंदु और p को मानना है दूसरा बिंदु, तो b है माइनस तीन कॉमा चार, तो ये हो जाएगा x one comma y one, और p x comma y है तो ये x two comma y two होगा। तो सीधी सी बात है, एक्स टू का मान कितना है तो आप भी बता सकते हैं कि यहाँ पर एक्स टू का जो मान है वो एक्स है, एक्स माइनस एक्स वन यहाँ पर है माइनस तीन, तो माइनस तीन और ये वाला माइनस प्लस तीन हो जाएगा। फिर इसका स्क्वायर कर लेंगे, बीच में प्लस है तो प्लस कर लेंगे, y two minus y one, तो y two minus y one कीजिए, क्या होगा y two minus y one, ये आप समझने की क्या कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा। तो चलिए y two minus y one क्या होगा इस पर करते हैं हम चर्चा, इस पर बातें करते हैं। सिंपल सी बात है, वाई टू का वैल्यू आप देख सकते हैं y है और माइनस वाई वन का वैल्यू है चार, तो वाई वन का वैल्यू चार हम यहाँ पर क्या करेंगे लिख देंगे, इसका कर देंगे होल स्क्वायर। यहाँ से यहाँ तक चार बार ए माइनस बी या ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपको दिख रहा होगा, उस सभी को आपको सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर आप ए माइनस बी जो x माइनस तीन का होल स्क्वायर है वो ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर टूटेगा, तो हम लिखेंगे a square minus two a b, तो दो तिया छः एक्स हो जाएगा, छः x r plus b square, b square मतलब तीन का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर नौ होगा। फिर यहाँ पर प्लस है तो हम प्लस लिख लेंगे, फिर y माइनस छः का होल स्क्वायर यानी कि a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो फिर यहाँ पर होगा ए स्क्वायर एंड बिल्कुल ठीक है, a square minus two a b तो छः दूना बारह वाई, तो ये आपका टू ए बी हो गया। चलो ठीक ही जा रहा है। तो a square minus two a b हो गया plus b square, b square में छः है तो छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस, छः का स्क्वायर कितना होगा छत्तीस होगा, बीच में बराबर है तो बराबर ले लीजिए, एक्स प्लस तीन का स्क्वायर है तो यहाँ पर होगा ए स्क्वायर और फिर प्लस टू ए बी, तो दो ए जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छः है सॉरी तो तीन गुना छः एक्स हो जाएगा यहाँ पर, कितना होगा छः एक्स, तो two A B plus B square, तो नौ का तीन का स्क्वायर तो नौ होगा। फिर बीच में प्लस है तो प्लस ले लीजिए, फिर ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो वाई ये होगा ए स्क्वायर, फिर माइनस टू ए बी तो चार दूना आठ वाई होगा, और प्लस बी स्क्वायर चार का स्क्वायर होगा। बी स्क्वायर में किसका स्क्वायर होगा, चार का स्क्वायर, तो चार का स्क्वायर होगा प्यारे बच्चों सोलह। अब आपको जहाँ कटने वाला लग रहा है उसको पहले काट लीजिए। देखिए हमने बताया था कि बराबर के बाएं और बराबर के दाहिने जो एक जैसा टर्म होगा वो कटेगा, तो काटिए, देखिए कहाँ तक क्या हो पा रहा है। ये प्लस एक्स एक्स स्क्वायर इस प्लस एक्स एक्स स्क्वायर से कट जाएगा, ये वाई स्क्वायर इस वाले वाई स्क्वायर से कट जाएगा, और अगर बात किया जाए और आगे का तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि ये जो आपको नौ दिख रहा है वो इस नौ से कट जाएगा, क्योंकि दोनों प्लस में ही था। अब आपको जो बच गया उसको लिखने का कोशिश कीजिए, तो आप बोलेंगे सीधा, क्या बोलेंगे कि बाएं साइड बच रहा है माइनस छः एक्स। सबसे पहला देख सकते हैं कि माइनस छः एक्स ही बचा हुआ है, माइनस छः एक्स के आगे वाई और नौ कटा हुआ है तो ये माइनस बारह वाई बचा हुआ है, माइनस बारह वाई एंड प्लस में छत्तीस भी आपको बचा ही है। अब दाहिने में जो भी चीज़ है उसको बाएं लाइए, तो ये छः एक्स दाहिने में दिख रहा है वो आएगा, आएगा माइनस माइनस छः एक्स हो जाएगा। इसके बाद आपको माइनस आठ वाई बचा हुआ है तो आएगा तो प्लस आठ वाई हो जाएगा। फिर दाहिने में सोलह है तो बाएं आएगा तो माइनस सोलह हो जाएगा, बराबर में जीरो है तो जीरो ही होगा। एक स्टेप और यहाँ पर हम सॉल्व कर लेते हैं, और यहाँ पर बिल्कुल ठीक है। ये क्या है, देखिए ये माइनस छः एक्स और ये माइनस छः एक्स क्या हो जाएगा, तो माइनस बारह एक्स हो जाएगा। एंड वाई का बात किया जाए तो माइनस बारह वाई और प्लस आठ वाई तो माइनस चार वाई होगा। कितना होगा, माइनस चार वाई होगा। एंड छत्तीस माइनस सोलह कितना होगा, छत्तीस माइनस सोलह कीजिएगा तो बीस होगा। छत्तीस माइनस सोलह कीजिएगा तो कितना होगा सर, बीस होगा, जो कि प्लस में होगा। तो यहाँ पर आपको प्लस बीस लिख लेना है, प्लस बीस बराबर लिख देना है जीरो, क्योंकि बराबर में तो कुछ है नहीं। एंड आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर कॉमन ले सकते हैं। क्या कॉमन ले सकते हैं भाई, तो अगर देखा जाए तो आप कॉमन ले सकते हैं इसमें से माइनस चार, क्योंकि चार से बारह में भी भाग लगेगा, चार से चार में भी भाग लगेगा और चार से बीस में भी भाग लगेगा। तो हम माइनस चार कॉमन लेते हैं अगले स्टेप में। देखिएगा माइनस चार जब आप कॉमन लीजिएगा तो माइनस चार का कॉमन लेने का मतलब है कि बारह में चार से भाग दीजिएगा, तो माइनस से माइनस कट गया, बारह में चार से भाग दीजिएगा तो तीन एक्स बचेगा। कितना बचेगा? तीन एक्स। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे तीन एक्स। फिर आगे बढ़िएगा तो माइनस चार से माइनस चार कट जाएगा, केवल वाई बचेगा, तो हम यहाँ पर प्लस वाई लिख लेंगे। फिर आप देखिएगा कि चार से बीस में भाग दीजिएगा तो पाँच मिलेगा, यानी कि यहाँ पर एक मिनट माइनस पाँच होगा, क्योंकि माइनस से बीस प्लस में भाग देंगे तो माइनस पाँच बराबर होगा जीरो। अब आप क्या कीजिए, तो ये माइनस चार को दाहिने साइड जीरो के नीचे भेज दीजिए, तो बाएं साइड बच जाएगा आपका तीन एक्स प्लस वाई माइनस पाँच, तीन एक्स प्लस वाई माइनस पाँच बराबर जीरो, क्योंकि ये माइनस चार दाहिने साइड जीरो के बट नीचे चला जाएगा तो ये हो जाएगा जीरो। एंड यही आपका फाइनल क्या है, आंसर है। चलो आ, हम आ, अब जो है आगे बढ़ेंगे और देखते हैं कि यहाँ तक आपका जो प्रश्नावली सात दशमलव एक है वो हो गया कंप्लीट। प्रश्नावली सात दशमलव एक प्यारे बच्चों क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। और अब हम लोग पढ़ना सोचेंगे विभाजन सूत्र के बारे में, लेकिन विभाजन सूत्र हम सोचते हैं कि अगले क्लास में कर लेंगे। विभाजन सूत्र आज ही नहीं करेंगे क्योंकि मतलब कुछ ज़्यादा ही लंबा क्लास हो जाएगा, तो आज इतना ही रखते हैं। विभाजन सूत्र अगले क्लास में पढ़ेंगे। जितने प्यारे बच्चे L G R study app download नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, और आप लोग इसे प्ले स्टोर से भी या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much, good bye, take care. मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Good bye, take care.